आज हम लोग बनाएँगे मेथी आलू मटर की बिल्कुल आसान सी सब्ज़ी, जो बिगनर्स भी इजीली बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए हम लोग सबसे पहले लेंगे मेथी, उसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। इसके बाद इसे बारीक बारीक काटना है। इसके साथ लेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। इसे मिक्सी जार में हम लोग पीस लेंगे। पीसने के टाइम पे इसे पेस्ट नहीं करना है, दरदरा पीसना है। आप चाहें तो उसे कूट लें। देखिए, इस तरह से दरदरा होना चाहिए। अभी एक पैन ले लेंगे, उसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे हम लोग अदरक लहसुन का पेस्ट। उसे अराउंड थर्टी सेकेंड्स के लिए हम लोग भूनेंगे। इसके बाद इसमें हम लोग डालेंगे टमाटर। टमाटर को काट के डालेंगे। अच्छे से मिक्स करना है। इसमें डालेंगे मसाले। सबसे पहले डालेंगे इसमें हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर और नमक। मिक्स करेंगे और धीमी आंच पे इसे पकाएँगे जैसे टमाटर गल जाए कि इस तरह से। इसके बाद इसमें डालेंगे सब्ज़ियाँ, आलू, मटर, मेथी। मेथी को हम लोग धो के डालेंगे। इसे अभी अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही आसान है ये सब्ज़ी बनाना। मिक्स करने के बाद इसे ढक के धीमी आंच पे पकाएँगे पाँच से दस मिनट के लिए। बीच बीच में घुमाते हुए आए, जैसे जले नहीं। सब्ज़ियाँ पानी छोड़ेंगी, उसी में ही पकाना है, एक्स्ट्रा पानी नहीं डालेंगे इसमें। मेथी का, टमाटर का पानी निकलेगा। चेक करेंगे आलू गला है कि नहीं, ये गल चुका है। अच्छे से मिक्स करेंगे, एक दो मिनट और पकाएँगे। उसके बाद इसे हम लोग गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत सिंपल है ये सब्ज़ी बनाना, बहुत टेस्टी है। एक बार ज़रूर बनाएँ और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। और मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे आने वाली नई वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।